तो आज है सातुड़ी तीज, कजरी तीज। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रक्षाबंधन के तीन दिन बाद और कृष्ण जन्माष्टमी से पाँच दिन पहले जो तीज आती है उसे सातुड़ी तीज के रूप में मनाया जाता है। इस दिन नीम की पूजा की जाती है और यह उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। पालकी को सजाकर उसमें तीज माता की सवारी निकाली जाती है। इसमें हाथी, घोड़े, ऊँट और कई लोक नृत्य कलाकार हिस्सा लेते हैं। महिलाएं और लड़कियां इस दिन परिवार के सुख शांति की मंगल कामना में व्रत रखती हैं और इस दिन सुबह जल्दी सूर्योदय से पहले उठकर धमोड़ी यानी हल्का नाश्ता करने का रिवाज है। जिस प्रकार पंजाब में करवा चौथ के दिन सुबह सरगी की जाती है, इसके बाद कुछ नहीं खाया जाता है, दिन भर व्रत चलता है। उसी प्रकार इस व्रत में भी एक समय आहार करने के पश्चात दिन भर कुछ नहीं खाया जाता है। शाम को चंद्रमा की पूजा कर कथा सुनी जाती है और नीमड़ी माता की पूजा करके नीमड़ी माता की कहानी सुनी जाती है। चांद निकलने पर उसकी पूजा की जाती है और चांद को अर्घ दिया जाता है, बूढ़े बुजुर्गों का आशीर्वाद लिया जाता है। इसके बाद सत्तू के स्वादिष्ट व्यंजन खाकर व्रत तोड़ा जाता है। सातुड़ी तीज पर सवाया जैसे सवा किलो या सवा पाव के सत्तू बनाए जाते हैं। सत्तू अच्छी तिथि या वार देखकर बनाने चाहिए, जैसे मंगलवार और शनिवार को नहीं बनाए जाते हैं। तीज के एक दिन पहले या तीज वाले दिन भी बना सकते हैं। सत्तू को पिंड के रूप में जमा देते हैं, उस पर सूखे मेवे, इलायची, चांदी के वर्क से सजाएं, बीच में लच्छा, एक सुपारी भी लगा सकते हैं। पूजा के लिए एक छोटा लड्डू बनाना चाहिए और कल पन्ने के लिए सवा पाव या मोटा लड्डू बनाना चाहिए। वह एक लड्डू पति के हाथ में झिलाने के लिए बनाना चाहिए। कुंवारी कन्या लड्डू अपने भाई को झिलाती है। सत्तू आप अपने सुविधा हिसाब से ज़्यादा मात्रा में या कई प्रकार के बना सकते हैं। सत्तू चने, चावल, गेहूं, जौ आदि के बनते हैं। तीज के एक दिन पहले सिर धोकर हाथों व पैरों पर मेहंदी लगाई जाती है। अब हम जानते हैं सातुड़ी तीज में पूजन की सामग्री में क्या-क्या सामान चाहिए। तो एक छोटा सातू का लड्डू, नीमड़ी, दीपक, केला, अमरूद, सेब, ककड़ी, दूध मिश्रित जल, कच्चा दूध, नींबू, मोती की लाड़, नथ के मोती, पूजा की थाली, जल और कलश। सातुड़ी तीज पूजन की तैयारी मिट्टी व गोबर से दीवार के सहारे एक छोटा सा तालाब बनाकर नीम वृक्ष की टहनी को रोप लेते हैं और तालाब में कच्चा दूध मिश्रित जल भर देते हैं और किनारे पर एक दिया जला कर रखते हैं। नींबू, ककड़ी, केला, सेब, सातू, रोली, मोली, अक्षत आदि थाली में रख लें। एक छोटे से लोटे में कच्चा दूध लें और सातुड़ी तीज पूजन विधि में इस दिन पूरे दिन सिर्फ पानी पीकर उपवास किया जाता है और सुबह सूर्य उदय से पहले धमोली की जाती है। इसमें सुबह मिठाई, फल आदि का नाश्ता किया जाता है और सुबह नहा धोकर महिलाएं सोलह बार झूला झूलती हैं, उसके बाद ही पानी पीती हैं। सायकाल के बाद औरतें सोलह श्रृंगार कर तीज माता, नीमड़ी माता की पूजा करती है। सबसे पहले तीज माता को जल के छींटे दे, रोली के छींटे दे, चावल चढ़ाएं। नीमड़ी माता के पीछे दीवार पर मेहंदी, रोली और काजल की तेरह तेरह बिंदी अपनी उंगली से लगाएं। मेहंदी, रोली की बिंदी अनामिका उंगली से लगानी चाहिए, काजल की बिंदी तर्जनी उंगली से लगानी चाहिए और नीमड़ी माता को मोली चढ़ाएं, मेहंदी, काजल, वस्त्र ओढ़ाएं और दीवार पर लगाई बिंदियों पर मेहंदी की सहायता से लच्छा चिपका दें। अब नीमड़ी को कोई फल, सातु और दक्षिणा चढ़ाएं। पूजा के कलश पर रोली से तिलक करें और लच्छा बनाएं और फिर उसके बाद में किनारे रखे दीपक के प्रकाश में नींबू, ककड़ी, मोती की लाल, नीम की डाली, नाक की नथ, साड़ी का पल्ला, दीपक की लो, सातु का लड्डू आदि का प्रतिबिंब देखें और दिखाई देने पर इस प्रकार बोलना चाहिए, तलाई में नींबू दिखे दिखे जैसा ही टूटे। इसी तरह बाकी सभी वस्तुओं के लिए एक एक करके बोलना चाहिए। इस तरह पूजन करने के बाद सातुड़ी माता की कहानी सुननी चाहिए, नीमड़ी माता की कहानी सुननी चाहिए, गणेश जी की कहानी सुननी चाहिए, लपसी तपसी की कहानी सुननी चाहिए और रात को चंद्र उदय होने पर चंद्रमा को अर्घ देना चाहिए। अब चंद्रमा को अर्घ देने की विधि क्या है, तो चंद्रमा को जल के छींटे देकर रोली, मोली, अक्षर चढ़ाएं, फिर चांद को भोग अर्पित करें। चांदी की अंगूठी और आंखें मतलब गेहूं हाथ में लेकर जल से थोड़ा अर्घ देना चाहिए और अर्घ देते समय थोड़ा थोड़ा जल चंद्रमा के मुख की ओर करके गिराते रहें और चार बार एक ही जगह खड़े हुए घूमें, परिक्रमा लगाएं। अर्घ देते समय बोले, सोने की सांकली, मोतिया का हार, चांद ने अर्घ देता जीव वीर भरता। सत्तू के पिंडे पर तिलक करें, भाई पति पुत्र को तिलक करें, पिंडा पति या पुत्र से चांदी के सिक्के से बड़ा करवाएं, यानी जो आपने सत्तू का बड़ा केक बनाया है उसे चांदी के सिक्के से पुत्र या पति को तोड़ने के लिए कहें। इस क्रिया को पिंडा पासना कहते हैं। पति पिंडे में से सात छोटे टुकड़े करते हैं व्रत खोलने के लिए। यही आपको सबसे पहले खाना। फिर उसके बाद में पति बाहर हो तो सास या ननद पिंडा तोड़ सकता है। सातु पर ब्लाउज और रुपए रखकर बयाना निकालकर सासू जी के चरण स्पर्श कर लेना चाहिए। सास ना हो तो ननद को, ननद ना हो तो ब्राह्मणी को दे सकते हैं। आंकड़े के पत्ते पर सातु खाएं। अंत में आंकड़े के पत्ते के दोने में सात बार कच्चा दूध लेकर पिए और इसी प्रकार सात बार पानी पीना चाहिए। दूध पीकर इस प्रकार बोलने बोलना चाहिए कि दूध से धापी, सुहाग से कोनी धापी। इसी प्रकार पानी पीकर बोलना चाहिए, पानी से धापी, सुहाग से कोनी धापी। सुहाग से कोनी धापी का अर्थ है पति का साथ हमेशा रहना चाहिए, उससे जी भी नहीं भरता। बाद में दोने के चार टुकड़े चारों दिशाओं में फेंक देना चाहिए। यह व्रत सिर्फ पानी पीकर भी किया जाता किया जाता है और चांद उदय होते नहीं दिख पाए तो अब समय टालकर आसमान की ओर अर्घ लेकर व्रत खोल सकते हैं और इस तरह तीज माता की पूजा संपन्न होती है। इस व्रत में गर्भवती स्त्री भी फलाहार ले सकती हैं। तो ये थी खास जानकारी सातुड़ी तीज की पूजा हम किस तरह से कर सकते हैं, संपूर्ण पूजा विधि इसमें बताई गई है वीडियो में। कजली सातुड़ी तीज है आज, तो कैसे करेंगे हम आज व्रत, जानेंगे संपूर्ण पूजा विधि और सातुड़ी तीज परिवार की सुख शांति और मंगल कामना का व्रत है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।